19 फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को रिलीज हुई थी Ajay Devgan, Ravina tondon व Amrish Puri स्टारर दिव्य शक्ति। यानी आज इस फिल्म के 31 साल पूरे हुए। ये फिल्म समीर मलखान ने डायरेक्ट की थी और संगीत दिया था नदीम श्रवण ने। सभी गीत लिखे थे समीर जी ने और गीतों को आवाज़ दी थी कुमार सानू, अलका याज्ञनिक, साधना सरगम व आशा भोसले जी ने। फिल्म में एक गीत है संग संग चलूंगी। ये गीत कुमार सानू जी ने भी गाया है और साधना सरगम जी ने भी। लेकिन जब इस फिल्म के म्यूजिक का ऑडियो रिलीज किया गया था तब गलती से उसमें इस गीत का क्रेडिट अलका याज्ञनिक जी को दे दिया गया था, जबकि वास्तव में गीत गाया है साधना सरगम जी ने। कहा तो ये भी जाता है कि Amrish Puri ने सिर्फ दो दफा Ajay Devgan की किसी फिल्म में मुख्य विलेन की भूमिका निभाई है। एक तो यही है और दूसरी है हलचल। पर मैं अभी इसकी पुष्टि नहीं कर सकता क्योंकि मुझे भी पक्के तौर पर नहीं पता है कि ये सही है या गलत। हाँ, ये ज़रूर है कि Ajay Devgan की अधिकतर फिल्मों में Amrish Puri जी का कैरेक्टर निगेटिव शेड वाला ज़रूर होता है, लेकिन वो फिल्म का मुख्य विलेन नहीं होता। मैंने यूट्यूब पर इस फिल्म की क्लिप्स देखी है। Amrish Puri जी वाकई में खतरनाक लगे हैं। किसी ने फिल्म देखी हो तो इस पर अपना विचार व्यक्त अवश्य करिएगा।